आप बादिन्स टुडेंट्स बच्चों आप सबने अपने चैप्टर जो टू है उसके रिडिंग कर लिया होगा उसको और लन कर लिया होगा कर लिया है सब बच्चों ने और word meaning भी learn कर लिया होंगे word meaning copy में लिख भी लिया होंगे आप समने 21 meaning थे जो learn कर लिया है सब बच्चों ने और copy में भी लिख लिया होंगे आज हम second chapter की question answer करने जा रहे हैं the first question of the second chapter joy with letters is who has a long trunk who has a long trunk किसकी लंबी सून थी answer is elephant has a long trunk elephant मतलब हाती की लंबी सून थी आपने word meaning में पढ़ा था ना trunk का meaning क्या होता है सून किसकी लंबी सून थी हाती की लंबी सून किसकी लंबी सून थी आवर exercise है उसे book में भी करना है और copy में भी करना है first word is complete the word is trunk trunk में you का space दे रखा है तो आपको आपको आपकर क्या करना है you लिखना है trunk trunk means सून आती की सून पढ़ी थी हमने trunk next word is जिराफ जिसमें आई के लिए और डबल एफ का space है जिसमें आपको क्या बढ़ना है आई और डबल एफ जी आई आई डबल एफ ए जिराफ next word is p-rk तो यहां क्या आएगा a तो क्या बन जाएगा park पार्क का मीनिंग आप सब को बता है क्या होता है पार्क का मीनिंग बता हिए उप्वन next word is i-ia तो इसमें क्या आएगा d India हमारे country का नेम क्या है what is the name of our country the name of our country is India next word is hi h-i-h तो इसमें क्या आएगा g hi मतलब उच्चाई next word is n-st तो यहां पर क्या आएगा e तो यह हो जाएगा nest nest मिन्स क्या होता है गोसला जहां पर चिडिया रहती है इनकों से बनकर बनाती है ना चिडिया गोसला उसको कहते है nest तो बच्चों आज आज आप क्या करेंगे अपनी कॉपी में यह question answer करेंगे और यह complete the word बुक में भी करेंगे और कॉपी में भी करेंगे अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे से मेसेज वाटसब मेसेज कर सकते हो प्रॉब्लम होती है